नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel sports fantasy Guruji में। और दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे इंग्लैंड और पाकिस्तान टीम के बीच टी ट्वेंटी विश्व कप का जो फाइनल टी ट्वेंटी मैच एमसीजी में खेला जाएगा उसी के प्रेडिक्शन के बारे में। और दोस्तों आज मेरी ये वीडियो स्पेशल डेडिकेटेड है उन लोगों के लिए जो हमेशा ग्रैंड लीग में इंटरेस्टेड रहे हैं या जो लोग हमेशा ग्रैंड लीग में ज्यादा फोकस करते हैं, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ ग्रैंड लीग के छह फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन शेयर करूंगा जिनका इस्तेमाल कर या जिनसे सीख के आप लोग खुद से भी अपने शानदार फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बना आज इसी टी ट्वेंटी मैच में ढेर सारा पैसा विन कर सकते हैं। आप सोचोगे भाई कैसे क्यों, तो आज ये वीडियो पहले आप पूरी देखिए तो सही। और दोस्तों आपको सरप्राइज होने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि ये सब कुछ मैं आपके प्यार और सपोर्ट के चलते कर पाया हूं, क्योंकि आपने रिसेंटली जो इतना प्यार सपोर्ट दिया उसको मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकता। दोस्तों अगर मैं इंडिया इंग्लैंड टीम के इस दूसरे सेमीफाइनल टी ट्वेंटी मैच की बात करूं तो उसी वीडियो पे नौ हजार लोगों ने लाइक किया था। अगर दोस्तों मैं पहले सेमीफाइनल मैच की बात करूं जो पाकिस्तान न्यूजीलैंड टीम के बीच खेला गया था, उसी टी ट्वेंटी मैच के वीडियो पे अप्रोक्सीमेटली आठ हजार लोगों ने लाइक किया। तो दोस्तों आपके इस प्यार और सपोर्ट के लिए मैं आप सबको धन्यवाद कहना चाहूंगा और उम्मीद करता हूं टी ट्वेंटी विश्व कप का जो ये फाइनल टी ट्वेंटी मैच है, इस फाइनल टी ट्वेंटी मैच में भी आपका प्यार और सपोर्ट मुझे मिलेगा। और दोस्तों जरूर आप इस वीडियो को लाइक करेंगे। भाई लाइक करने से मुझे कुछ नहीं मिलेगा, बस आपका प्यार और सपोर्ट मिलेगा और इसी तरह रेगुलर वीडियोस मैं आपके लिए लेके आते रहूंगा। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, वीडियो को लाइक करने के लिए आपको कोई पैसा नहीं देना, सब कुछ बिल्कुल फ्री है। तो उम्मीद करता हूं आप वीडियो को शुरू करने से पहले जरूर लाइक कर देंगे। तो चलिए दोस्तों अब आपके साथ कुछ ग्रैंड लीग के फॉर्मूले शेयर किए जाएं जिनका इस्तेमाल करते हुए आने वाले दिनों के अंदर आप लोग शानदार टीम कॉम्बिनेशन बना फैंटेसी में ढेर सारा पैसा कमा सकते हैं। अब दोस्तों पहला सवाल तो ये आएगा, अगर भाई ग्रैंड लीग में टीम कॉम्बिनेशन बनाना आसान है तो खुद तू क्यों टीम कॉम्बिनेशन बना ग्रैंड लीग विन नहीं कर लेता। तो दोस्तों एक बात यहाँ पे सेट करो अपने दिमाग में कि हर किसी की अपनी पसंद, हर किसी का अपना टेस्ट है। मुझे भाई ग्रैंड लीग से ज्यादा मजा स्मॉल लीग में आता है, इसलिए मैं स्मॉल लीग को टारगेट करता हूं। अगर दोस्तों आप ग्रैंड लीग में इंटरेस्टेड हैं तो आप कैसे शानदार टीम कॉम्बिनेशन बना आराम से विन कर सकते हैं, सारी बात आपको वीडियो में समझा दूंगा। लेकिन एक काम सबसे पहले आपने करना है, अगर आपने अभी तक हमारे telegram channel को ज्वाइन नहीं किया तो जरूर ज्वाइन कर लेना, इसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। क्योंकि दोस्तों अभी टॉस नहीं हुआ, टॉस के बाद अपना फाइनल टीम कॉम्बिनेशन मैं आपको telegram channel में शेयर करने वाला हूं, तो लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिसके थ्रू आप जाइए अभी ज्वाइन कीजिए। ज्वाइन करने के बाद वापस आके वीडियो को फॉरवर्ड कीजिएगा। तो दोस्तों चलिए बात करते हैं ग्रैंड लीग टीम कॉम्बिनेशन की। तो भाई अपनी स्क्रीन पे आप देखिए तीन टीम कॉम्बिनेशन ग्रैंड लीग के आपको नजर आ रहे हैं। तो दोस्तों ग्रैंड लीग का टीम कॉम्बिनेशन बनाने से पहले एक बात का हमेशा ध्यान रखो कि जब भी ग्रैंड लीग टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे ना, कुछ सिनेरियो को अपने दिमाग में सेट कर लो या फिर दोस्तों एक कॉपी पेन लो, कॉपी के अंदर कुछ सिनेरियो को लिखो, क्योंकि ग्रैंड लीग टीम कॉम्बिनेशन आपका तभी बन पाएगा जब दोस्तों आपने सोचा है और जिन खिलाड़ियों को टीम में लिया है वो खिलाड़ी उसी तरह की परफॉर्मेंस करे।
कैसे क्यों, चलिए आपको समझाता हूं। सबसे पहले दोस्तों मैंने एक सिनेरियो बनाया कि पाकिस्तान की टीम पहले बल्लेबाजी करेगी और पाकिस्तान की टीम मैच जीतेगी। फिर दोस्तों मैंने दूसरा सिनेरियो बनाया कि पाकिस्तान टीम बैटिंग करेगी और पाकिस्तानी टीम मैच जीतेगी। फिर दोस्तों मैंने तीसरा सिनेरियो बनाया कि पाकिस्तान टीम पहले बॉलिंग करेगी और पाकिस्तान टीम को पाकिस्तान टीम मैच जीतेगा। यानी तीन टीम कॉम्बिनेशन बनाने हैं, तीनों टीम कॉम्बिनेशन में मैं पाकिस्तान टीम को जिता रहा हूं और तीनों टीम कॉम्बिनेशन के अंदर जो पाकिस्तान की टीम है वो दो बार बैटिंग और एक बार पहले गेंदबाजी कर रही है। अब आपने ये सोचना है कि यार जब पाकिस्तान टीम पहले बैटिंग करेगा तो पहले बैटिंग करते हुए कैसे वो इंग्लैंड टीम को हरा सकता है, और अगर पाकिस्तान टीम पहले बैटिंग करके इंग्लैंड टीम को हराएगा तो पाकिस्तान टीम के कौन कौन से खिलाड़ी परफॉर्मेंस कर सकते हैं, उन खिलाड़ियों पे फोकस करना है। अब दोस्तों आप ये कहोगे कि भाई हमें ये कैसे पता चलेगा कि आज इस टी ट्वेंटी मैच में ये खिलाड़ी परफॉर्मेंस करेगा, तो भाई देखो बात मेरी ऐसी है कि हंड्रेड परसेंट तो आपको मैच शुरू होने से पहले ये पता नहीं चलेगा कि यही खिलाड़ी परफॉर्मेंस करेगा, लेकिन मैच शुरू होने से पहले आपको ये जरूर पता चल जाएगा कि कौन से खिलाड़ी के परफॉर्मेंस करने के आज चांस ज्यादा है। और ये सारी चीज दोस्तों मैं डिटेल में आपको दूसरे वीडियो में समझा चुका हूं। अगर आपने हमारा दूसरा वीडियो नहीं देखा कि आज इस टी ट्वेंटी मैच में कौन से खिलाड़ी के कितने परफॉर्मेंस करने के चांस है, क्यों परफॉर्मेंस करेगा, तो आज ये वीडियो देखने के बाद वो वाला वीडियो जरूर देखना, आपको हमारे यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगा। अब दोस्तों मैंने क्या किया, मेरा पहला team combination Pakistan team match जीत रहा है और पाकिस्तान टीम पहले बल्लेबाजी कर रहा है, तो पहले बल्लेबाजी कर रहा है तो मैं चाहता हूं कि पाकिस्तान टीम एक अच्छा टारगेट सेट करे 160 से लेकर 180 के बीच में, क्योंकि एमसीजी में ये टी ट्वेंटी मैच है। तो मैंने क्या किया, पाकिस्तान टीम से रन कौन बना सकता है, तो सबसे पहले मुझे लगा रिजवान जो है वो रन बना सकता है, रिजवान को बना दिया कप्तान, और मैं चाहूंगा रिजवान बल्लेबाजी करके कम से कम 80-90 रन स्कोर करे। इसके बाद मैंने अपनी फैंटेसी टीम में शान मसूद, इफ्तिकार को टीम में रखा और मैं चाहता हूं शान मसूद, इफ्तिकार अहमद रिजवान को थोड़ा सा सपोर्ट करे। सपोर्ट का मतलब है 30 रन बना दे, एक बल्लेबाज 40 रन बना दे, और इस तरह करते हुए पाकिस्तान टीम 160-80 के स्कोर के आसपास पहुंच जाए और Pakistan team close T twenty match को विन कर ले। अब दोस्तों देखिए, पाकिस्तान टीम से पहले हमने क्या किया, अपने दिमाग में सेट किया कम से कम 160-80 रन बनने चाहिए, कौन से बल्लेबाज ये रन बनाने में टीम को सपोर्ट करेंगे, उन बल्लेबाजों को टीम में लिया। फिलहाल दोस्तों मैंने बाबर आजम पे भरोसा नहीं किया, बाबर आजम को टीम से बाहर रखा, ठीक है, तो वो जो बल्लेबाज मुझे लगे मैंने टीम में लिया। अब मैं चाहता हूं कि पाकिस्तान टीम ये मैच जीत जाए। अगर पाकिस्तान टीम इतना स्कोर करके ये मैच जीतेगी तो मुझे ध्यान ये रखना है कि एलेक्स और जोस बटलर की जोड़ी इस टी ट्वेंटी मैच में नहीं चलनी चाहिए। तो दोस्तों एलेक्स जोस बटलर को टीम से बाहर किया, फिल शॉर्ट को टीम में लिया, मोइन अली को टीम में लिया। नीचे ऑलराउंडर में सैम करन, लिविंगस्टन आपको नजर आएंगे। अब इंग्लैंड टीम पहले गेंदबाजी कर रही थी तो हो सकता है पाकिस्तान टीम डेथ ओवर्स में विकेट गवाएगा, तो क्रिस जॉर्डन यहां पे है, सैम करन है और नई गेंद के साथ बाबर आजम और पाकिस्तान टीम के कीपर बल्लेबाज हैरिस को नहीं लिया तो फिर क्रिस वोक्स को टीम में शामिल किया। तो इस तरह इंग्लैंड टीम के खिलाड़ी आ जाते हैं। पाकिस्तान टीम से एक्सपेक्टेशन ये रखी है कि हैरिस राउफ, शादाब खान मिलके उनकी टीम के बल्लेबाजों को परेशान करेंगे या उनकी टीम के बल्लेबाजों को आउट करेंगे। कप्तान रिजवान, वाइस कप्तान सैम करन है। अगर दोस्तों आप चाहें तो इसी टीम के अंदर वीसी या कप्तान को रोटेशन वगैरह कर सकते हैं।
एक टीम कॉम्बिनेशन बन गया ग्रैंड लीग का। चलिए दूसरा कॉम्बिनेशन बनाएंगे। फिर से पाकिस्तान टीम मैच जीत रही है और पाकिस्तान टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है, तो हमने सोचा कि ठीक है वापस पाकिस्तान टीम 160-80 का टारगेट सेट करेगा। इस बार हमने सोचा है कि टीम को बाबर आजम और रिजवान सपोर्ट करेंगे, जिसमें रिजवान बाबर से ज्यादा कर सकता है, तो इसलिए रिजवान को वीसी कर दिया। फिर दोस्तों शान मसूद के पास गए और हमने ये सोचा कि शान मसूद टीम को सपोर्ट करेगा। अब ध्यान दीजिए, हम टीम कॉम्बिनेशन बना रहे हैं क्या सोच के, पाकिस्तान टीम मैच जीत रहा है पहले बल्लेबाजी करके, फिर से वही चीज आएगा, 160 से 80 रन स्कोर करना है। अब दोस्तों अगर मैच जीतना है तो एलेक्स बटलर को फिर से आउट होना पड़ेगा और एलेक्स बटलर को आउट करने के लिए इस बार मैंने क्या किया, पूरी तरह से पाकिस्तान टीम से शाहीन अफरीदी को ले लिया, हैरिस राउफ टीम में आगे, नवाज मेरी फैंटेसी टीम में आगे। अब दोस्तों आपने एक बात नोट की कि मैंने पहले क्रिस वोक्स को टीम में ले रखा था, लेकिन बाबर आजम नहीं था। अब बाबर आजम आ गया तो मैं चाहता हूं ना कि ये दोनों बल्लेबाज रन बनाए, तो फिर मुझे क्रिस वोक्स को बाहर करना है, तो इसलिए मैंने क्रिस वोक्स को अपनी फैंटेसी टीम से बाहर कर दिया और पाकिस्तान टीम के गेंदबाजों को विकेट मिलना चाहिए। तो एमसीजी में राउफ ज्यादा खेला तो मुझे लगा राउफ को कप्तान और रिजवान को वीसी बनाया जा सकता है। आप चाहे तो कप्तान वाइस कप्तान रोटेट कर सकते हैं। इसके बाद अगर इंग्लैंड टीम थोड़ी सी टक्कर दे, सैम करन, स्टोक्स, लिविंगस्टन और हैरी ब्रूक को अपनी फैंटेसी टीम में जगह दे सकते हैं। और दोस्तों जब भी फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे ना, हमेशा लॉजिक लगाना बड़ा जरूरी है कि कोई खिलाड़ी क्यों परफॉर्मेंस करेगा, क्यों परफॉर्मेंस नहीं कर पाएगा। ये सारी बात मैंने जो पहले डिटेल वीडियो शूट किया था उसमें आपको समझा चुका हूं, अगर आपने नहीं देखा जाके जरूर देखना। और दोस्तों अब आप एक चीज ध्यान से देखिए, अगर मेरी फैंटेसी टीम में एलेक्स और बटलर नहीं है तभी मैं मोइन अली और हैरी ब्रूक पे भरोसा कर रहा हूं, क्योंकि अगर मेरी टीम में बटलर हेल्स आएंगे तो मैं मोइन अली, हैरी ब्रूक या फिर बेन स्टोक्स, लिविंगस्टन सब खिलाड़ियों पे एक साथ भरोसा नहीं कर सकता। अब आप इस टीम कॉम्बिनेशन पर ये आप कहोगे अभी भाई कह रहे थे कि मेरी टीम में बटलर एलेक्स होगा तो मोइन अली, स्टोक्स, लिविंगस्टन सब पे एक साथ भरोसा नहीं कर सकता। तो भाई वीडियो पूरी देखिए तो सही, स्किप क्यों करना है, आपको सारी बात समझाऊंगा। अब ये तीसरा ग्रैंड लीग का टीम कॉम्बिनेशन कि भाई पाकिस्तान टीम पहले गेंदबाजी कर रहा है और पाकिस्तान टीम मैच जीत रहा है। अब भाई पाकिस्तान टीम पहले बॉलिंग कर रहा है, मैच जीत रहा है, इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान टीम इंग्लैंड को 140 या 50 पे रोक देगा। 140 या 50 पे रोक दिया और उसके बाद हमने ये माना कि पाकिस्तान टीम की जो ओपनिंग जोड़ी है वही टीम को मैच जिता देगा। तो यहाँ पे बाबर को कप्तान, रिजवान को वीसी कर दिया। और आपने इससे पहले भी देखा होगा जब कोई अपोनेंट टीम के सामने दोनों चेस में बल्लेबाजी करते हैं और कोई बड़ा टारगेट सामने नहीं होता तो ये दोनों बल्लेबाज कई बार 10 विकेट से पाकिस्तान को मैच जिता देते हैं। तो ये एक सिनेरियो ही तो है कि आज इस टी ट्वेंटी मैच में पाकिस्तान कैसे विन कर सकती है। कप्तान बाबर, वीसी रिजवान, आप यहाँ पे रोटेशन कर सकते हैं। अब देखो इंग्लैंड टीम से बटलर एलेक्स को लिया, स्टोक्स लिविंगस्टन को लिया, लेकिन दोस्तों मैं यहां से मोइन अली को टीम में नहीं लेना चाहता था। अब ध्यान दीजिए, मेरे को अपनी फैंटेसी टीम में लेने हैं पाकिस्तान टीम के खिलाड़ी।
पाकिस्तान टीम से चारों गेंदबाजों को लिया, क्योंकि अगर भाई ये कप्तान वाइस कप्तान मैच जिता रहे हैं तो एक्सपेक्टेशन रखते हैं कि आज इस टी ट्वेंटी मैच में इंग्लैंड जो टीम है इनके गेंदबाज कोई ज्यादा इफेक्टिव नहीं रहेंगे, तो इसलिए इंग्लैंड टीम के गेंदबाज नहीं है। बेन स्टोक्स लिविंगस्टन बल्ले के साथ सपोर्ट कर दे, चार तो ये गेंदबाज हो गए, आजम रिजवान छह खिलाड़ी हो गए। अब दोस्तों देखिए मुझे एक तीसरा बल्लेबाज चाहिए। अब मैंने कहा दस विकेट से अगर पाकिस्तान टीम मैच जीतेगा तो शान मसूद जो है भाई इसको बैटिंग नहीं मिल सकता, शान मसूद को बैटिंग नहीं मिलेगा तो इफ्तिखार अहमद को कैसे बैटिंग मिलेगा। बस एक चीज हो सकती है कि इसके अंदर मोइन अली के प्लेस पे आप शान मसूद इफ्तिखार के साथ जाए, इफ्तिखार के साथ गए तो अगर आज इस टी ट्वेंटी मैच में बाबर आजम ने इफ्तिखार से गेंदबाजी करा दी और इफ्तिखार को विकेट मिल गया तो इफ्तिखार मोइन अली से ज्यादा सक्सेस हो जाएगा, या फिर शान मसूद फील्डिंग में कुछ अच्छे कैच लपके और मोइन अली बल्ले के साथ कुछ ना कर पाए तो मोइन अली फ्लॉप हो सकते हैं। तो इसलिए दोस्तों इस टीम के अंदर आपको छूट दे रहा हूं कि मोइन अली के रिप्लेसमेंट पे कुछ दूसरे खिलाड़ियों का आप शामिल कर सकते हैं। तो टीम कॉम्बिनेशन तीन हो चुके हैं, अब तीन टीम कॉम्बिनेशन और आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन मैं ये उम्मीद करके चलता हूं आपको समझ आ रहा है कि मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं। और साथ में आप लोग आज ये वीडियो देखने के बाद या ये वीडियो देखते देखते जरूर telegram channel को ज्वाइन कर लेंगे, क्योंकि टॉस के बाद कौन खेल रहा है कौन नहीं खेल रहा, कौन पहले बैटिंग कर रहा है बॉलिंग कर रहा है, इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए अपने फाइनल टीम कॉम्बिनेशन आपको telegram channel में शेयर कर दूंगा। और इसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको डाल रखा है। और telegram channel ज्वाइन करना मेरे भाई बिल्कुल फ्री है, कोई भी एक भी पैसा आपका नहीं लगेगा, तो जरूर ज्वाइन कर लेना। ऑलरेडी एक लाख तीस हजार लोगों ने ज्वाइन कर रखा है, एक तीस ने कर रखा है, I think एक चौंतीस ने, मैं खुद कंफ्यूज हूं। तो भाई आप ज्वाइन करना, अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो आप ऑलरेडी काफी कुछ मिस कर चुके हो। अब चलिए बात करते हैं तीन बचे हुए टीम कॉम्बिनेशन की। अब दोस्तों देखिए हमने तीन बार पाकिस्तान को जिता दिया, अब तीन बार हम इंग्लैंड की टीम को जिताएंगे और ये सोचेंगे कि इंग्लैंड की टीम कैसे जीत सकती है। दोस्तों जो इंफॉर्मेशन मैं आपको वीडियो में दे रहा हूं ये दोस्तों लिमिटेड है। अभी क्या है कि पाकिस्तान टीम हो सकता है और दूसरे अलग अलग सिनेरियो से विन करे, तो आप उन दूसरे सिनेरियो को दिमाग में रख के टीम कॉम्बिनेशन बना सकते हैं। मेरा मकसद यह आपको बताना कि ग्रैंड लीग टीम कॉम्बिनेशन बनाना कितना आसान है। और दोस्तों अगर आप grand league team combination regular बना रहे हैं और लगातार एक से दो महीने खेलेंगे तो मैं आपको गारंटी देता हूं ग्रैंड लीग में आप अच्छा कर पाएंगे। लेकिन अगर आप लोग ऐसा करेंगे कि आज ग्रैंड लीग खेल रहा हूं, कल स्मॉल लीग, फिर ग्रैंड लीग खेल रहा हूं, फिर स्मॉल लीग, तो भाई आप अच्छी परफॉर्मेंस नहीं कर पाएंगे। जो चीज से आपको बता रहा हूं फॉलो करके देखिए, अगर आपको दोस्तों उनसे फायदा ना मिले तो बोलना, और फायदा मिले तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। नीचे सब्सक्राइब का लाल कलर का बटन भी आपको दिखाई देगा, उसका भी कोई पैसा नहीं, फ्री है। अब देखो हमने कहा इंग्लैंड टीम मैच जीत रही है, लेकिन पाकिस्तान टीम पहले बल्लेबाजी करेगा। पाकिस्तान टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है तो हमने सोचा पाकिस्तान टीम कितना स्कोर कर देगा, 150-60 स्कोर कर दे। तो क्या कराया मैंने यहाँ पे अपनी फैंटेसी टीम में इंग्लैंड टीम के टॉप चार को ले लिया। जोस बटलर है, एलेक्स दोनों ओपन करेंगे, फिर फिल शॉर्ट भी टीम में है, बेन स्टोक्स बल्ले के साथ गेंदबाजी कर लेते हैं। यहाँ दोस्तों देखिए मैंने बटलर को कप्तान बनाया, वाइस कप्तान एलेक्स को नहीं बाबर को बनाया। अब बाबर को वीसी बनाया तो मैं ये चाहता हूं कि पाकिस्तान टीम थोड़ा ठीक ठाक टारगेट सेट करे और बाबर आजम थोड़े से रन बना के पाकिस्तान टीम को दे। अब देखो अगर मैं एलेक्स को वीसी कर दे रहा हूं इसका मतलब बड़ा साफ है, मैं चाहता हूं इंग्लैंड टीम 10 विकेट से जीत जाए और इंग्लैंड टीम 10 विकेट से जीतेगा तो शायद हो सकता है फिल शॉट बेन स्टोक्स को बल्लेबाज में ज्यादा चांस ना मिले। लेकिन बटलर को कप्तान बाबर को वीसी करने से यह फायदा है कि मान लीजिए एलेक्स ने 20-25 रन बनाए, आउट हो गया, उसके बाद फिल शॉट ने 20-25 किया, आउट हो गया और 20-25 रन बेन स्टोक्स कर दे, तो ये 20-25 25 रन करते इंग्लैंड टीम जीत के नजदीक पहुंच जाए और जोस बटलर इंग्लैंड टीम से सबसे ज्यादा रन बनाएंगे। तो ये सोच के टीम बनाया। अब बाबर को सपोर्ट करने वाला कोई तो चाहिए। यहां दोस्तों देखो रिजवान फैंटेसी टीम में नहीं है, यहाँ पे इफ्तिकार आ गया। और दोस्तों वीडियो को ध्यान से देखोगे ना आपको समझ आएगा, मैंने हर खिलाड़ी पे किसी ना किसी टीम कॉम्बिनेशन में जरूर इंपॉर्टेंस दी है। तो यहाँ पे बाबर को सपोर्ट करने इफ्तिकार आ गया और साथ में थोड़ा सपोर्ट शादाब भी कर सकता है। नीचे गेंदबाज में शाहीन अफरीदी को रखा है। इंग्लैंड टीम से डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करने के लिए सैम करन, क्रिस जॉर्डन है और नई गेंद से बाबर आजम के साथ जो ओपन करते हैं रिजवान और हैरिस, उनको निपटाने के लिए क्रिस वोक्स को टीम में रखा है। अब दोस्तों देखिए इस टीम में शाहीन अफरीदी है, तो शाहीन अफरीदी के प्लेस पे आप धीरे धीरे रोटेशन कर सकते हैं। अफरीदी के प्लेस पे हैरिस राफ को लेकर आइए, अफरीदी के प्लेस पे आप हो सकते हैं दोस्तों नवाज को, नवाज तो नहीं आएंगे, इनके प्लेस पे आप वसीम जूनियर या नसीम शाह को लेके आ सकते हैं। अब देखो मैंने शाहीन अफरीदी को क्यों लिया, क्योंकि भाई देखो इंग्लैंड टीम के सात खिलाड़ी मेरी फैंटेसी टीम में है, पाकिस्तान टीम के कम से कम चार चाहिए, चार में बाबर आजम, इफ्तिकार आ गया, शादाब आ गया। अब दोस्तों एक खिलाड़ी मुझे गेंदबाजी चाहिए था तो इसलिए मेरे को शाहीन अफरीदी के साथ जाना ही पड़ा। अगर आप लोग रोटेशन करना चाहें तो शाहीन अफरीदी के रिप्लेसमेंट पे प्लेयर को धीरे धीरे रोटेशन पॉलिसी के तहत चेंज किया जा सकता है। इसके बाद हमने सोचा इंग्लैंड टीम भाई पहले गेंदबाजी करेगा और इंग्लैंड ही टीम मैच जीतेगा। अब इंग्लैंड टीम पहले गेंदबाजी कर रहा है और इंग्लैंड टीम ही मैच जीत रहा है। यहां दोस्तों मैंने ये सोचा अगर इंग्लैंड टीम ही मैच को जीत रहा है तो क्यों ना इस टी ट्वेंटी मैच में जॉर्डन को कप्तान बना दिया जाए, क्योंकि जॉर्डन एक ऐसा गेंदबाज है जो मोस्टली पावर प्ले के बाद गेंदबाजी करेगा और बैटिंग कोलैप्स करने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। अब यहाँ पे ध्यान से देखिए, आपको यहाँ पे पाकिस्तान टीम से बाबर आजम, रिजवान नजर आ रहा है, बीच में बस थोड़ा सपोर्ट करने के लिए इफ्तिखार अहमद है, वरना इफ्तिखार के रिप्लेसमेंट पे आप चाहें तो दूसरे खिलाड़ियों को टीम में जगह दे सकते हैं। अब देखो मैंने जितनी कोशिश की इस फैंटेसी टीम में, मैंने ये ट्राई किया कि मैं पाकिस्तान टीम के ऊपर से बल्लेबाजों को टीम में लूं और मिडल के बल्लेबाजों को ना लूं, क्योंकि मिडल में मैंने इफ्तिखार और जो ये बाकी सब है मैं चाहता हूं जॉर्डन को आउट कर दे, और इसलिए मैंने जॉर्डन को फैंटेसी टीम में कप्तान कर दिया, वाइस कप्तान एलेक्स को, जोस बटलर भी अपनी फैंटेसी टीम में है। यानी पाकिस्तान टीम को मैं जल्दी निपटाना चाहता हूं तो जॉर्डन गेंदबाजी करता है। और अब देखिए अभी तक आपने आदिल राशिद को नहीं देखा था मेरी फैंटेसी टीम में, लेकिन अब आपके आदिल राशिद के भी दर्शन हो गए, क्योंकि आदिल राशिद भी पावर प्ले के बाद ही तो गेंदबाजी करेगा। अब मुझे बताइए पावर प्ले में इंग्लैंड से कौन कौन गेंदबाजी करता है? क्रिस वोक्स गेंदबाजी करता है भाई, पावर प्ले के अंदर पहला ओवर बेन स्टोक्स भी कर देता है, तो मैंने इन दोनों को टीम से बाहर कर दिया। सैम करन को थोड़ा सपोर्ट के लिए और लिविंगस्टन को भी सपोर्ट के लिए गेंदबाजी में रखा है। अब ऐसा नहीं है मैं इन सबको टीम में ले रहा हूं तो ये सब गेंदबाज तीन तीन विकेट चटकाएंगे। भाई इनमें सबसे ज्यादा एक्सपेक्टेशन मैं करता हूं जॉर्डन विकेट चटकाए, उसके बाद राशिद को दो मिल जाए, सैम करन को दो मिल जाए, लिविंगस्टन को एक मिल जाए, तो ये टीम सक्सेस अपनी हो जाएगी। यहाँ पे दोस्तों अगर मैंने एलेक्स को वीसी किया, आप जोस बटलर को वीसी कर सकते हैं। पाकिस्तान टीम से शाहीन अफरीदी को टीम में रखना मुझे पड़ा है, बाकी चेंजेस आपने करने हैं तो आप देख सकते हैं।
अब देखिए इंग्लैंड टीम पहले बैटिंग और इंग्लैंड टीम ही मैच जीतेगा। दोस्तों इंग्लैंड टीम पहले बैटिंग करती है तो जिस तरह इंडिया के साथ खेले तो हो सकता है कि इंग्लैंड की टीम तो 200 का टारगेट भी सेट करना चाहे। अब मैंने क्या करा है, मैंने एक टीम कॉम्बिनेशन बनाया कि इंग्लैंड की टीम कम से कम 200 का टारगेट सेट करेगा। अब इंग्लैंड की टीम को 200 का टारगेट सेट करना है तो जोस बटलर एलएस को अच्छा स्टार्ट देना पड़ेगा। अच्छा स्टार्ट दिया, उसके बाद दो बल्लेबाज आउट हो जा रहे हैं, दोनों बल्लेबाज आउट हो गए और टीम को अच्छा स्टार्ट मिला तो सीधे आप लोग जानते हैं टीम लिविंगस्टन को प्रमोशन देगा या टीम फिर उसके बाद बेन स्टोक्स को बैटिंग दे सकता है। अच्छा स्टार्ट मिला तो लिविंगस्टन को हमेशा प्रमोशन मिला है, ये बात आप लोग जानते हैं। तो भाई लिविंगस्टन को टीम में कप्तान कर दिया, बेन स्टोक्स को वीसी कर दिया। अब इंग्लैंड टीम इतना बड़ा टारगेट करके मैच जीत रही है, पाकिस्तान टीम चेस करेगा। अब बड़ा मैदान पाकिस्तान टीम चेस करने जाएगा तो बड़े शॉट खेलने पड़ेंगे, शॉट खेलने पड़ेंगे। तो उम्मीद करते हैं पाकिस्तान टीम के बल्लेबाजों के विकेट गिरेंगे, विकेट गिरेंगे तो दोस्तों गेंदबाज इनकी टीम के अपने पास है Sam Curran, Chris Woakes, Adil Rashid, Ben Stokes, Livingstone है। और दोस्तों अगर आप दोस्तों के टारगेट को सेट करने हैं तो इनिंग के स्टार्ट में रिस्क लेना स्टार्ट करेंगे तो चांस ये है कि इनिंग के स्टार्ट में ज्यादा बल्लेबाज आउट हो, तो इसलिए जॉर्डन के प्लेस पे क्रिस वोक्स है, फिर से क्रिस वोक्स है तो ऊपर से रिजवान मिसिंग है क्योंकि रिजवान का बल्ला चला तो ये टारगेट चेस कर सकते हैं, हैरिस का बल्ला चला चेस कर सकते हैं, तो क्रिस वोक्स हो गया। पाकिस्तान टीम से शाहीन अफरीदी है और आप ये देख सकते हैं कॉम्बिनेशन मेरा ये बना। तो ये है भाई छह टीम कॉम्बिनेशन। और दोस्तों देखो आपने ग्रैंड लीग टीम बनाई, लेकिन ग्रैंड लीग टीम बनाने के बाद फ्री में कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हो। जानना चाहते हो कैसे, तो यहाँ पे देखो दोस्तों जो सामने आप स्क्रीन देख रहे हो ये एक ड्रीम इलेवन की अपनी ऐप है जो उसने इंटरनेशनल यूजर के लिए बनाई गई, ठीक है। इस ऐप का नाम है Rario और ये ड्रीम ने बनाई, ठीक है। किसके लिए? इंटरनेशनल यूजर्स के लिए बनाई है। और यहाँ पे इन्होंने क्या फंडा रखा है कि यहाँ पे आपकी एंट्री फ्री है। यहाँ पे आप देख लोगे एक लाख डॉलर, एक लाख डॉलर को इंडियन रुपीज में कन्वर्ट करूं तो बयासी लाख रुपए की जो ग्रैंड लीग है इसमें भाई आप फ्री में जाके पार्टिसिपेट कर सकते हैं, क्योंकि नई है तो ये ऑफर दे रहा है। तो भाई इस ऑफर का जरूर फायदा उठाना। अगर आपने Rario पे साइन अप नहीं किया, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भाई लिंक छोड़ दूंगा, चले जाना, साइन अप करना, mobile ID, mobile number, email ID verify कराते ही सोलह सौ रुपए का बोनस आपको मिल जाएगा। और मेरे भाई क्या चाहिए, और सोलह सौ रुपए के बोनस को हंड्रेड परसेंट यूज भी कर सकते हो। दोस्तों आप देखिए यहाँ पे अलग अलग ग्रैंड लीग चल रही है, तो यहाँ पे जो ये इकसठ हजार डॉलर वाली ग्रैंड लीग चल रही है इसको बयासी से मल्टीप्लाई करोगे तो इंडियन रुपीस में आपको पता चल जाएगा। इसी लीग को ऑलरेडी मैं ज्वाइन कर चुका हूं, मैंने कोई पैसा नहीं दिया। बस दोस्तों आपको कुछ एक कार्ड्स परचेस करने होते हैं और ये कार्ड्स आपने कैसे परचेस करना है और कैसे आप यहाँ पे फ्री में एंट्री पा सकते हैं, ये सारी चीजों को लेकर मैंने एक स्पेशल वीडियो बना के रखा है। अगर दोस्तों आपने वो वीडियो नहीं देखा वो वीडियो जरूर देखिएगा और इसके अंदर जाके आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और ट्रस्ट का कोई इशू नहीं है क्योंकि खुद दोस्तों ड्रीम इलेवन ने इसमें इन्वेस्टमेंट किया है और ड्रीम इलेवन की अपनी ये एप्लीकेशन है। तो दोस्तों ये सारी कहानी आज की इस वीडियो की। तो आपने क्या करना है, ग्रैंड लीग के टीम कॉम्बिनेशन यहां से कुछ सीखा है, वेल एंड गुड है। और इसके अलावा telegram channel भी ज्वाइन करना है और Rario पे साइन अप तो कर ही लेना है भाई, क्योंकि आखिरी दिन है जब आपको सोलह सौ रुपए का बोनस मिल रहा है, इसके बाद वो बोनस भी नहीं मिलेगा और आप बोनस को हंड्रेड परसेंट यूज कर सकते हैं। और ये सारे लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। अब दोस्तों आपने क्या करना है, आपने इस वीडियो को रेट करना है कि आपको वीडियो कैसी लगी। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई है तो यार जरूर से वीडियो को लाइक करना। अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया क्योंकि दोस्तों लाइक करोगे मुझे आपका सपोर्ट मिलेगा और सपोर्ट करने से इस तरह रेगुलर वीडियोस मैं आपके लिए लेके आऊंगा और जिसके चलते आप लोग शानदार टीम कॉम्बिनेशन बना फैंटेसी में विन करना अपना आसान बना सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब भी करो, क्योंकि वीडियोस आएगा तो आपको पता कैसे चलेगा, चैनल को सब्सक्राइब करोगे तभी तो पता चलेगा। और दोस्तों सबसे बड़ी बात, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, इनका कोई पैसा नहीं है, सब कुछ फ्री है, तो जरूर भाई अपने भाई को सपोर्ट करना है और आज के इस वीडियो पे जितना ज्यादा हो सके उतने लाइक करने हैं। फिलहाल दोस्तों बस आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। अब आपके साथ एक बार फिर नई वीडियो के साथ कल मुलाकात होगी, तो तब तक के लिए दोस्तों अपना ध्यान रखें और टॉस के बाद फाइनल टीम कॉम्बिनेशन के लिए telegram channel जरूर ज्वाइन कर लेना, जिसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा।